हम लोग Maxwell inductance capacitance bridge को पढ़ेंगे। इस वीडियो में क्या होता है, जैसे हम लोग ने व्हीट स्टोन ब्रिज पढ़ा था, उस उसमें क्या होता था, ये दोनों आर्म का इंटू इन दोनों आर्म के इंटू के इक्वल टू होता था। सेम प्रोसेस इसमें भी है, सिर्फ इसमें क्या है, उसमें हम लोग वोल्टेज ड्रॉप को निकालते थे और इसमें हम लोग इम्पीडेंस निकालेंगे। हम लोग पहले इस ब्रांच का इम्पीडेंस निकालेंगे, इस ब्रांच का, इस ब्रांच का चार इम्पीडेंस निकालेंगे। तो हम लोग पहले इनका इम्पीडेंस निकालेंगे और फिर हम लोग ये जो हमारा अननोन रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस है इसकी वैल्यू को फाइंड करेंगे। हमारा यहाँ पे जो सी वन है, सी वन है, ये हमारा नोन capacitance है और ये अननोन है। तो देखिए हमने इस तरह से इसको लिख लिया है। देखिए यहाँ पे ये हम पहले इसका इम्पीडेंस निकालेंगे तो ये दोनों तो हमारे पैरेलल में लगे हैं, तो पैरेलल में लगे हैं यानी कि हमारा क्या होगा, Z one is equal to one by R और फिर प्लस और कैपेसिटर का होता है वन अपॉन, फिर वन अपॉन का सी ए सी का सी वन होता था। तो, तो अब हमारी इमेजिनरी पार्ट है, यानी ये होता था वन अपॉन एक्स सी, ये हमारा होता था। ये हमारा क्या होता था, one upon J omega C होता था, ये होता था। यानी कि यहाँ पे अगर हम लोग ये पुट करेंगे तो ये आएगा one upon J omega C one, ये आएगा। और अगर हम लोग जे वन निकालेंगे तो इसका, इसका मान पूरा मतलब इसको सॉल्व करने पे हमारा आएगा। देखिए इसको हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, जब हमारा ये होता था one upon R one upon R two, तो इसको हम लोग सॉल्व करते थे तो ये हमारा आता था R one into R two by R one plus R two, ये आता था। ठीक है, अब इसको हम लोग इसी रूप में लिखेंगे तो आर वन और आर टू अपॉन का R one plus R two. अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो आर वन, फिर ये आ जाएगा one upon J omega C one upon इसका भाग करेंगे तो ये आ जाएगा R J omega C one plus one upon J omega C one, ये ये कट जाएगा तो यहाँ आ जाएगा R upon J R omega C one plus one, ये हमारा फाइनल आंसर आएगा। तो हमारा ये आ जाएगा R one upon R one upon J omega C one R one plus one, ये आ जाएगा, ये हमारा जेड वन आ जाएगा। इसमें हमें इम्पीडेंस ही निकालना रहता है। अब देखिए जेड टू का निकालेंगे तो ये हमारा सीरीज में लगा है, तो जेड टू क्या होगा, देखिए जेड वन है, ये हमारा जेड टू के बराबर होगी, सीरीज़ में लगा है तो हमारा Z two is equal to आ जाएगा are to, ठीक है। अब हमारा जेड थ्री क्या आएगा, जेड थ्री देखिए ये हमारा सीरीज़ में लगा है तो हमारा Z three is equal to ये आ जाएगा हमारा सीरीज़ में है तो आर एक्स प्लस प्लस ये होता है हमारा एक्सएल होता है, एक्सएल को हम लोग क्या लिखते हैं, ओमेगा एल लिखते हैं, तो जे ओमेगा एल लिखेंगे यहाँ पे, R X plus J omega L, ये हमारा एक्स, ये हमारा है। ये देखिए यहाँ पे जेड फोर है, ये हमारा सीरीज में है, यहाँ पे और कोई भी ए, मतलब कोई भी और, और कंपोनेंट लगे नहीं है, तो यहाँ पे हमारा Z three four is equal to R three आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमारा क्या है, यहाँ पे जो हमने आपको पहले बताया था ये और ये इम्पीडेंस का इंटू रहेगा और ये और ये इम्पीडेंस का इंटू रहेगा और ये दोनों इक्वल रहते हैं, ये हमने व्हीट स्टोन सेतु में ही बताया था ब्रिज में। तो देखिए हम यहाँ पे लिखेंगे Z one Z three is equal to Z two Z four. अब देखिए अब इसमें हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे जेड वन जेड थ्री की वैल्यू को पुट कर देंगे दोनों तरफ, जेड टू जेड फोर की वैल्यू को पुट करेंगे। देखिए हमने यहाँ पे वैल्यू रख ली है, ये हमारी जेड जेड वन की वैल्यू है, ये हमारी जेड थ्री की वैल्यू है, जेड टू की वैल्यू है, जेड फोर की वैल्यू। बस हमको इसको सॉल्व करना है और हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे प्लस जे, ये देखिए हमने बस इसका अंदर इंटू कर दिया, बस इसको हम सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पे इसका इंटू हो जाएगा तो R one R X plus R one J omega L X is equal to यहाँ पे इसका इंटू तो यानी होगा हमारा sorry R two R three और ये हो जाएगा J omega C one R one plus one. अब ये हमारा ऐसे ही रहेगा R one R X plus R one J omega L X is equal to इसका इंटू अलग अंदर हो जाएगा R two R three J omega C one R one plus R two R three. अब देखिए हमारे जो इमेज जो, जो जे होता है ये हमारा इमेजिनरी पार्ट होता है और जो जिसके साथ जे नहीं होता है वो हमारा रियल पार्ट होता है। तो रियल पार्ट को हम लोग एक तरफ कर लेंगे, इमेजिनरी पार्ट को एक साइड कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा आर वन आर एक्स ये हमारा रियल है और ये हमारा रियल है, तो minus R two R three is equal to ये हमारा R two R three J omega C one R one और माइनस का R one J omega L X, ये हमारा हो गया।
अब देखिए हमारा इसी वैल्यू को हम लेके आगे वैल्यू निकालेंगे। अब देखिए पहले हम सिर्फ रियल पार्ट को लेंगे, रियल पार्ट को ज़ीरो के इक्वल करेंगे तो हमारा R one R X minus R two R three is equal to zero. तो R one R X is equal to R two R three और R X is equal to R two R three upon R one, ये आ जाएगा। अब हम लोग इमेजिनरी पार्ट को लेंगे तो इसको ज़ीरो के इक्वल मानेंगे। पहले तो देखिए इसमें हम लोग R two R three J omega C one R one minus R one J omega L X is equal to zero. अब देखिए यहाँ पे जो हमारा कॉमन है वो ले लेंगे बाहर, जे ओमेगा बाहर ले ले रहे क्योंकि ये हमारा कॉमन है, सी वन भी कॉमन है तो सॉरी आर वन भी देखिए दोनों साइड है तो ये भी हम कॉमन ले लेते हैं। और यहाँ पे लिखेंगे are to are three और सी वन माइनस यहाँ पे सिर्फ एल एक्स, और देखिए यहाँ पे ज़ीरो, अब ये इधर जाएगा तो ज़ीरो ही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे R two R three C one minus L X is equal to zero, ठीक है। तो अब हमारा एल एक्स की वैल्यू आएगी L X is equal to R two R three C one. ये हमारी देखिए ये हमारा unknown resistance sorry unknown inductance और ये रेजिस्टेंस दोनों की वैल्यू हमें फाइंड कर ली है, हमें यही निकालना था। अब देखिए अगर हम लोग इसके बाद हे ब्रिज पढ़ेंगे, हेस ब्रिज, तो उसमें भी हम लोगों को सेम प्रोसेस करना पड़ेगा, सिर्फ उसमें क्या है हमारा जो सर्किट डायग्राम है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। देखिए हमने बीच ब्रिज में एक डिडक्टर नहीं लगाया है, यहाँ पे एक डिडक्टर लगता है जिससे हमारा कोई भी करंट मतलब जो करंट यहाँ फ्लो होती है वो यहाँ पे भी फ्लो होती है, यहाँ पे कोई करंट फ्लो नहीं होती है, ठीक है। ये बिल्कुल उसी ब्रिज की तरह है, सिर्फ उसमें क्या है इसमें हम लोगों को अननोन वैल्यू मतलब फाइंड करना रहता है इंडक्टेंस के मतलब इम्पीडेंस के थ्रू। देखिए यहाँ पे क्या है हमारा जो हेस ब्रिज हम लोग पढ़ेंगे बिल्कुल सेम इसी तरह है, बिल्कुल सेम हम लोग जेड वन जेड थ्री ये निकालेंगे प्रोसेस और फिर ये वाला फॉर्मूला भी लगा देंगे। ये दोनों देखो ये वाली ब्रिज का इंटू इस ब्रिज के इंटू के बराबर होता है, ये लगा देंगे। फिर बिल्कुल सेम इसी तरह से उसकी वैल्यू रखेंगे और इसको हम लोग प्रूव करेंगे। उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। और देखिए आप, आपको हमने जिस तरह से ये सर्किट डायग्राम बना है इसी तरह एकदम बनाएँगे तो आपका आपका जो भी मतलब अननोन रेजिस्टेंस या इंडक्टेंस का वैल्यू है वो सेम इसी तरीके आएगी।
यही आएगी, यही वैल्यू आएगी और करेक्ट वैल्यू है, ठीक है। और अगर आप, आपका जो है सर्किट, ये जो ब्रिज आप हमने बनाया, ये अपने ब्रिज को थोड़ा सा चेंज कर दिया, यानी कि ये आपका रेजिस्टेंस यहाँ पहुँच गया और ये आपका यहाँ पहुँच गया, तो आपका आंसर भी चेंज आएगा। और अगर आपने नेम चेंज कर दिया, यानी कि जो आपने यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है इसको कुछ और मान लिया, यानी कि आर थ्री मान लिया, are to मान लिया, और यहाँ, और यहाँ पे सी वन को सी फोर मान लिया, कुछ भी मान लिया, और इसको दूसरा कुछ मान लिया सी वन, तो आपका जो मान है उसी के अकॉर्डिंग आएगा चेंज बिल्कुल। इसीलिए जिस तरह से जो हमने बनाया है बिल्कुल इसी तरह से अगर आप बनाएंगे तो बिल्कुल सेम आंसर आएगा, वरना अगर आपका सर्किट डायग्राम बदलेगा तो आंसर भी बदल जाएगा। इसलिए आपका जो आंसर रहेगा वो भी गलत नहीं होगा, सिर्फ आप सॉल्व बिल्कुल इसी तरीके से करिएगा और कोई दिक्कत की बात नहीं है।